वेलकम स्ट्टूजन्स, इंजिया टेक फेमली के अंदर आप सभी का फिल से स्वागत है और मैं रहूल और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे RS Pre 2018 के एक्जाम के एक्सपेक्टिड कटोव के बारे में तो हम सारी कटोव के बारे में बात करेंगे, category wise बात करेंगे, general, OBC, SC और ST सारी काटिगरी के बारे में इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और क्या cut-off रहने वाली है जिससे आपको मेंस में मोका मिलेगा जाने का तो उसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा तो आप मेरी वीडियो सुरू से लेके लास तक जूर देखना अगर आपको मेरी देखन अच्छी लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करना और अगर हो सके तो मेरे चैनल को subscribe कर लेना और साथ में bell icon को ज्रूर प्रेस करना ताँके आपको इसी तरिके की information मिलती रहे और साथ में comment जुरूर करना अगर आपको किसी तरीक एगा doubts है तो तो चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले हम बात करते हैं इसके exam pattern के बारे में तो सबसे पहले exam pattern के बारे में आप बात करें तो number of questions हमारे 150 आने थे तो उसमें आपको 70 marks काउंट करने उसके अंदर आपको 69 marks काउंट करने क्योंकि अगर आप 3 questions गलत करते हो तो उसका 1 marks आपका कम हो जाएगा मतब direct बाद है 1 by 3rd हमारी negative marking थी इसके अंदर तो मतब 3 questions गलत हो नहीं बाद आपका 1 marks है वो कम हो जाएगा जिसके अंदर आपको जो total questions थे 150 और total marks हमारे थे 200 तो इसमें से हमारे expected cutoff आप सबीगे लिए लेके आएँ तो सबसे पहले हम बात करते हैं RS की जो expected cutoff के बारे में तो general की सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको 69 से 71 हमारी expected cutoff जा सकती है इसके अंदर आप minus 5 या plus 5 कर सकते हो प्लस 5 कर सकते हो इसके अंदर मतलब 69 से plus 5 हो सकती है लेकिन इससे ज़्यादा increment नहीं होगा अगर OBC की बात करें तो 68 से 70 हो सकती है हमारी अगर SC की बात करें तो 65 से लेके 66 और ST की 61 से लेके 62 हमारी cutoff हो सकती है तो बस यही expected cutoff है अगर इसमें कुछ increment आपको यह लगता है कि भी हाँ इससे यह कम है cutoff या फिर यह ज़्यादा है तो आगर आपको इसमें भी कुछ लग रहा है कि इसमें कम ज़्यादा होने चाहिए तो आप मुझे comment करके बताना अगर आपने अपनी answer की नहीं match की है तो उसकी वीडियो मैंने बनार किया पूरी वीडियो बनाई हुए है जिसके अंदर पूरा paper मैंने 150 questions को पूरा बताया हुए उनके answer राइट और वो एकदम accurate answers है अगर आप वो देखना चाहते है तो उसका link मैं आपको description में दे दूँगा और उसका link आपको उपर आई बैल वे भी मिल जाएगा तो वहां पे चाहके आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो फिर मिलते हैं next video के अंदर इसी तरीके की update के साथ अगर आपको कोई information से चाहिए तो please मुझे comment करके बताना